जय हिंद दोस्तों, आर्मी और एसएससी जीडी की इस स्पेशल क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो मैं हूं शिवा और आप सभी देख रहे हैं हमारा YouTube channel Shiva online classes. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो क्वेश्चन नंबर वन है, एक अवतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब कैसा होता है? क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन ए वास्तविक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, आवृत्ति को किसमें मापा जाता है? ऑप्शन है आपके सीस्मोग्राम, एम्पियर, हर्ट्ज और डेसिबल। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है ऑप्शन सी हर्ट्ज में। जी हाँ दोस्तों, आवृत्ति को हर्ट्ज में मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए यकृत, option B thyroid, option C वृक्क एंड ऑप्शन डी मस्तिष्क। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए यकृत। ठीक है दोस्तों, आज की ये वीडियो है इसमें दोस्तों केवल दस क्वेश्चंस हैं जो कि सामान्य विज्ञान के क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, तो वीडियो के लास्ट में आप एक चीज़ हमें ज़रूर बताएं कि आपने इस दस क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चंस ठीक थे। कमेंट करके वीडियो के लास्ट में आप सभी को ये बताना है कि दस में से आपने कितने क्वेश्चन ठीक किए। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, सूर्य से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? वेरी सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है ऑप्शन सी विटामिन डी। जी हाँ दोस्तों, सूर्य से विटामिन डी प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, इंद्रधनुष में कुल रंगों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है आपके सात, आठ, चार या फिर दस। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए सात। इंद्रधनुष में जो कुल रंगों की संख्या होती है वो होती है सात। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपको बता दें कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel Shiva online classes से डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? ऑप्शन है आपके J J Thomson, option B Rutherford, option C Goldstein and option D है आपका मैडम क्यूरी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है option A J J Thomson. Electron की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन है आपके छः, option B nine point one, option C eight point four and option D seven point four. तो दोस्तों मानव रक्त का पीएच मान होता है सेवन पॉइंट फोर। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है option D seven point four. Next question है क्वेश्चन नंबर आठ, लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? ऑप्शन है आपके अस्थि मज्जा में, छोटी आंत में, यकृत में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों लाल रुधिर कणिकाओं का जो निर्माण होता है वो होता है अस्थि मज्जा में। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर ऑप्शन ए अस्थि मज्जा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, डेसिबल किसकी इकाई है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन बार बार एक छोटा सा क्वेश्चन जरूर है लेकिन बार बार आपके एग्जाम्स में ये जो क्वेश्चन है वो रिपीट होता रहता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है ऑप्शन सी ध्वनि। ध्वनि की जो इकाई होती है दोस्तों वो डेसिबल होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन की खोज किसने की? क्वेश्चन एक बार फिर पढ़ देता हूं मैं, पेनिसिलिन की खोज किसने की? तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। ठीक है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। तो ये थे आज के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। और एक चीज़ जैसे कि मैंने वीडियो के बीच में ही आपको बताया था कि आपने कितने क्वेश्चन इस वीडियो में सही किए हैं उनका आपको कमेंट में जरूर लिखना है। आपको कुछ नहीं करना है, ओनली लिखना है आपको क्यू टेन ऑब्लिक जितने क्वेश्चन आपके ठीक होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों एक रिक्वेस्ट आपसे ये है कि अगर आप आर्मी में या फिर एसएससी जीडी के अंतर्गत आने वाली किसी भी फोर्स में भर्ती होना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों आपके लिए हमारे चैनल पर इसी तरह से डेली वीडियोस मिलती रहती है। तो वीडियो पब्लिश करने का टाइम है यहाँ से दोस्तों दस बजे, तो डेली दस बजे सभी के सभी ऑनलाइन आ जाया करें और वीडियो को पूरा जरूर देखा करें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।